तो welcome back everyone, my name is Sayan Ghosh. चलिए शुरू करते हैं आजकल एनालिसिस, जहाँ पे स्टडी करने वाले कि कल के दिन निफ्टी प्लस bank nifty में क्या ट्रेड प्लान हो सकता है, डिटेल में डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ देख लेंगे कि ऐसे कौन से स्टॉक्स हैं जहाँ पे इंट्राडे में कोई बुलिश व बियरिश अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकता है। चलो हर बार की तरह सबसे पहले bank nifty को स्टडी करेंगे। देखो अब इससे पहले भी हमने कई बार कोशिश किया है कि डेली टाइम फ्रेम एनालिसिस करने का, समझने का कि मार्केट हमें क्या बताने का कोशिश कर रहा है, उस हिसाब से नेक्स्ट दिन का प्लानिंग करते हैं। तो आज भी सेम है, हर बार की तरह हम bank nifty को स्टडी कर रहे हैं। हमने लास्ट दिन में क्या देखा था? हमने लास्ट दिन में देखा था कि मार्केट ऑलरेडी एक ट्रेंड लाइन के आसपास बस यहाँ पे बायर्स एंट्री कर रहे थे, मार्केट यहाँ पे एक पॉज लेने का कोशिश कर रहा था, राइट। अब आज का मार्केट स्पेशली देखना, मार्केट ओपन कहाँ हुआ? मार्केट ऑलमोस्ट फ्लैट ओपन हुआ। फ्लैट ओपन होते ही थोड़ा सा नीचे आ गया, लास्ट में ह्यूज बाइंग, लास्ट में नहीं सुबह सुबह ह्यूज बाइंग आके मार्केट में ऊपर अपसाइड ही क्लोज करने की कोशिश किया। अब मुझे आप लोग कमेंट बताना, मैं यहीं पे एक सबसे पहला क्वेश्चन पूछना चाहूँगा सब लोगों को, ये जो, अ, एक शैडो फॉर्म हुआ है, what does this shadow indicate? ये शैडो क्या दिखाने का कोशिश कर रहा है? इन बंगाली इस शैडोटा की देखानो चेष्टा करছে। तो please let me know in the comment section कि ये शैडो का क्या काम है। आ, मैं एक छोटा सा आइडिया दे रहा हूँ, बाकी आप लोग बताना। देखो अगर आप लर्निंग भी करते रहो, साथ ही साथ मतलब ट्रेडिंग भी करो, साथ ही साथ लर्निंग भी करो, तो आई थिंक यहाँ पे लर्निंग का थोड़ा स्पीड अप बढ़ जाता है। तो बस मैं क्वेश्चन पूछना, आप लोग मुझे कमेंट में बताना। बाकी अगर आपको लगता है कि मुझे आंसर नहीं पता तो कमेंट चेक कर लेना, मोस्ट पॉसिबल चांस कोई ना कोई आंसर जरूर देगा वहाँ पे, क्योंकि मुझे इतना यकीन है आंसर बहुत लोग देते हैं। मैं हमेशा चेक भी करता हूँ, बहुत लोग आंसर देते हैं और आंसर देख के मुझे अच्छा भी लगता है कि करेक्ट आंसर भी आ रहा है वहाँ पे, राइट। अब आई होप यहाँ तक आंसर आपने दे दिया होगा, तो मैं थोड़ा सा इंडिकेट कर देता हूँ, थोड़ा सा बता देता हूँ। आ, ये कैंडल जस्ट आपको ये दिखा रहा है कि नीचे की तरफ से बायर्स एंट्री कर रहे हैं। अब जब भी बायर्स यहाँ पे एंट्री करते हैं तब क्या होता है, मतलब एक अच्छा और भी अच्छा चीज़ है कि इस कैंडल का नाम क्या है। अगर मैं यहाँ पे डिस्कस करूँ, यहीं पर एक सपोर्ट लेवल था, मार्केट ऑलमोस्ट इसी सपोर्ट लेवल के आसपास एक हैमर कैंडल बना रहा है, इसका नाम है हैमर, राइट। तो एक हैमर कैंडल बना रहा है, तो इन फ्यूचर या नेक्स्ट एक दो दिन के अंदर ये जो दोनों कैंडल है, इन दोनों कैंडल के ऊपर अगर कोई भी ग्रीन कलर कैंडल क्लोजिंग देता है तो there is a possibility market अपना ये ट्रेंड ब्रेक करके स्लो एंड स्टेडी ऊपर चले जाएगा। ये पॉसिबिलिटी है, ठीक है। बट उसके लिए एक प्रॉपर कैंडल इन दोनों कैंडल के ऊपर क्लोज आना चाहिए इन डेली टाइम फ्रेम। अगर ऐसा होता है तो चांसेस आर देयर कि मार्केट ऊपर चला जाएगा, राइट। तो ये हमने कैंडल स्टिक देखा। अब कैंडल स्टिक का नाम था हैमर। कैंडल स्टिक में हो क्या रहा है, यहाँ पे बायर्स एंट्री कर रहा है, लोअर लेवल पे बायर्स एंट्री कर रहा है। अब यहीं पे अगर हम आते हैं 15 मिनट टाइम फ्रेम, आज का मार्केट देखेंगे।
यस, इसको थोड़ा सा मैं रीसेट कर दूँ। हाँ, तो आज के मार्केट ने क्या किया, सबसे पहले मार्केट ऑलमोस्ट फ्लैट ओपन हुआ, यहाँ पे कहीं पे ओपन होते ही स्लो एंड स्टडी नीचे आया, अपना ये रेंज ब्रेकआउट किया, रेंज ब्रेकआउट करते ही सीधा 46,000 तक का एक डिप मारा मार्केट ने, ऑलमोस्ट 46,000 30 50 तक का एक डिप मारा। फिर यहीं से सीधा 700 पॉइंट का मार्केट ने मूव कर दिया नेक्स्ट वन एंड आवर के अंदर। फिर मार्केट स्लो एंड स्टडी यहाँ पे साइडवेज चला गया। अब इसका मतलब क्या है, ये क्या दिखाने का कोशिश कर रहा है? देखो, एक सिंपल कॉन्सेप्ट है, अगर सेलर को पावरफुल होना था, अगर सेलर को मार्केट को नीचे लाना ही था, तो ये अपसाइड में मोमेंटम नहीं आता, ठीक है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट लेवल था, बहुत अच्छा लेवल था, मार्केट को आराम से नीचे लाया जा सकता था, नहीं ला पाए। यहाँ पे मतलब सेलर्स का इतना पावर नहीं है मार्केट में। There is a huge possibility slow and steady अगर ये रेंज ब्रेकआउट होता है तो जितने भी सेलर्स इस लेवल पे बैठे हुए हैं ना, जितने भी सेलर्स, वो सब निकलने की कोशिश करेंगे। अगर ऐसा दिख जाता है, अगर ऐसा दिख जाता है तो मार्केट बहुत अच्छा अपसाइड में रैली कर सकता है, ठीक है। तो ये 15 मिनट टाइम फ्रेम में हमने देख लिया कि मार्केट क्या इंडिकेट कर रहा है। अब हम देखते हैं कि कल कैसे मार्केट ओपन होगा, उस हिसाब से हम यहाँ पे क्या प्लानिंग कर सकते हैं। मैं इस Support resistance को थोड़ा सा नैरो बना देता हूँ। ओके, इसको नैरो नहीं बना पाएंगे, फाइन। तो यहाँ पे देखो मार्केट एक रेजिस्टेंस क्रिएट कर चुका है 46,700 के आसपास। एक बार हम डेटा भी चेक कर लेते हैं कि डेटा हमें क्या बता रहा है। डेटा वाइज bank nifty में जाएंगे 46,600, 46,600, 500, 700। ओके, यहाँ पे डेटा इतना भी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, तो मतलब अगर कर हमें दिखा कि मार्केट थोड़ा सा बुलिशनेस दिखा रहा है, 46,700 के ऊपर जाता है, तो डायरेक्ट नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा है that is around 47,000 level. That means अगर ये 700 लेवल ब्रेक होता है, मार्केट सीधा 47,000 तक का मोमेंटम कर सकता है। डाउन साइड में हमें सपोर्ट कहाँ दिख रहा है? डाउन साइड में देख सकते हो फिलहाल एक डेटा वाइज सपोर्ट मुझे दिख रहा है 46,500। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो सीधा मार्केट आ सकता है 46,000 लेवल तक का, मतलब आज का जो लो बनाया था मार्केट ने वहां तक का मार्केट मोमेंटम कर सकता है। वापस आते हैं चार्ट में, यहाँ पे चार्ट में आ गए तो बस कल के लिए हमें वेट करने की मार्केट ओपन कहाँ होता है। फॉर एग्जाम्पल इसने क्लोजिंग दिया 46,600 के आसपास, मार्केट सीधा 200 पॉइंट 300 पॉइंट गैप ओपनिंग होता है तो कहाँ ओपन होगा? ऑलमोस्ट इस लेवल के आसपास। आपको बस ये देखना है कि मार्केट सपोर्ट लेके अपना हाई ब्रेक कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर ऐसा सीन होता है तो we might get a good bullish momentum from this level. जब तक मार्केट 46,800 या 46,700 के ऊपर रहे तो हमको बुलिश मोमेंटम देखने को मिल सकता है, राइट। अब इसके बाद अगर हमने देखा कि मार्केट इस रेंज के अंदर चल रहा है, अगर मार्केट ऑलमोस्ट रेंज के अंदर ओपन हुआ, स्लो एंड स्टडी, अगर मार्केट डाउन साइड में आता है क्या देख सकते हैं? ऑब्वियसली यहाँ पे हमें एक बेरिश सिनेरियो देखने को मिल सकता है 46,200, 46,300 लेवल का।
टारगेट हमें देखने को मिल सकता है डाउन साइड में। अगर ये भी लेवल ब्रेक होता है तो सीधा मार्केट 46,000 तक का मोमेंटम कर सकता है। ठीक है, ये तो था हमारा साइडवेज। अच्छा, गैप अप में एक और चीज़ है मैं बता देता हूँ। For example market slight gap opening होता है, सीधा बहुत ज़्यादा गैप ओपनिंग होता है, सीधा कहाँ पे सीधा सीधा ओपन हो रहा है 47,200, जो अनएक्सपेक्टेड है। 500 टू 600 पॉइंट गैप ओपनिंग होना अनएक्सपेक्टेड है। अगर हो भी जाता है तो चांसेस विल बी ह्यूज कि market low and steady fall कर दे, तो यहाँ तक का टारगेट भी हम लेके बैठ सकते हैं, राइट। ये हो गया ह्यूज गैप ओपनिंग का सीन। अब हमने जो देखा साइडवेज का, अच्छा साइडवेज के बाद क्या सर बुलिश मोमेंटम नहीं मिल सकता? एकदम मिल सकता। अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन हो गया 46,700 से 46,500 के अंदर और ये 46,700 के ऊपर सस्टेन करता है तो डेफिनेटली यहाँ पे हमें एक बुलिश अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकता है। ठीक है, चलो अब आते हैं कि सर अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, gap down in the sense ये 46,300 से 46,400 के अंदर अगर ओपन होता है तो चांसेस विल बी ह्यूज कि ये लेवल एक सपोर्ट का काम करे, ये लेवल एक रेजिस्टेंस का काम करे। 80 to 90% of the chance कि मार्केट इस रेंज के अंदर रहेगा। हमें कोई भी ट्रेड अपॉर्चुनिटी नहीं देखना। अगर आप माइक्रो लेवल पे खेलते हो, इन द सेंस अगर आप 5 मिनट या 3 मिनट टाइम फ्रेम में काम करते हो तो आपको इस लेवल के आसपास या इस लेवल के आसपास कोई ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। बट अगर आप bigger time frame for example 15 minute या 30 मिनट टाइम फ्रेम देखते हो, मेजर कोई मोमेंटम आपको देखने को नहीं मिलेगा। एज एन ऑप्शन सेलर आपको कहीं ना कहीं चांस यहाँ मिल सकता है ऑप्शन सेलिंग करने का। ठीक है, मेजर कोई मोमेंटम हमें तभी मिलने वाला अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर जाए या इस लेवल के नीचे आ जाए। तो आई होप आपको आइडिया मिल गया होगा इस टाइप का ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी हम कल के लिए देख सकते हैं in bank Nifty. Okay, clear. चलो अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल लाइक नहीं किया, प्लीज़ के प्लीज़ अभी लाइक करो, जिससे मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिले और हमारा टीम आपके लिए कंटिन्यू बेसिस कुछ ना कुछ रिसर्च आपके लिए पोस्ट करता रहे। ठीक है, चलो अब आते हैं निफ्टी में, देखते हैं निफ्टी क्या कर रहा है। अब यहीं पे मैं आपको छोटा सा क्वेश्चन पूछना चाहूँगा। हमने लास्ट दिन में क्या एनालिसिस किया था? हमने लास्ट दिन देखा था कि मार्केट बार बार इस लेवल के आसपास सपोर्ट ले रहा है, राइट। फर्स्ट कैंडल है यहीं सपोर्ट मार्केट थोड़ा सा बाइंग दिखाया। नेक्स्ट कैंडल आपका गैप डाउन ओपनिंग हुआ, मतलब ऑलमोस्ट फ्लैट ओपनिंग हुआ, नीचे आके फिर ऊपर क्लोजिंग दिया। अगले दिन का कैंडल थोड़ा सा गैप डाउन ओपन होके नीचे आया, यहीं सपोर्ट लेके फिर ऊपर भागा। आज का मार्केट ऑलमोस्ट फ्लैट ओपन होके नीचे आया, फिर ऊपर भागा। मतलब कहीं ना कहीं ये लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा है। ये कौन सा लेवल है? 21,900। तो फिलहाल ये ऐसा एक लेवल है जब तक मार्केट इसको नीचे ब्रेक नहीं करता हम होल्डिंग पर्पस के लिए कोई भी सेलिंग अपॉर्चुनिटी नहीं देख सकते, मतलब कोई भी बीरिश अपॉर्चुनिटी यहाँ पे नहीं देख सकते। ठीक है, अब आते हैं 15 मिनट टाइम फ्रेम में। यस, 15 मिनट टाइम फ्रेम आते हैं, देखते हैं आज का मार्केट कैसे परफॉर्म किया, उस हिसाब से कल का क्या प्लानिंग हो सकता है। अगर आपको याद हो हमने कहीं ना कहीं एक चार्ट पैटर्न का डिस्कशन किया था आ, मैं थर्टी मिनट टाइम फ्रेम में आ रहा हूँ, आपको चार्ट पैटर्न दिख रहा होगा। ओके, मुझे एक और चार्ट पैटर्न यहाँ वापस दिख रहा है। देखो हमने इस चार्ट पैटर्न को स्टडी किया था, आप लोग ने कमेंट में बताया भी था sir this is a double bottom pattern. Exactly ये डबल बॉटम पैटर्न है। अब मुझे यहाँ भी एक डबल बॉटम दिख रहा है, मार्केट ने पर्टिकुलरली इसको भी ब्रेकआउट दिया है, ब्रेकआउट होकर यहाँ पे सपोर्ट लेना है। मतलब अगर कल के दिन, ध्यान से सुनना, पीछे से एक ट्रेंड लाइन था जिसको ब्रेक कर चुका है मार्केट, अगर कल के दिन मार्केट इस हाई के ऊपर सस्टेन करता है तो चांसेस आर देयर ये नेकलाइन में ब्रेक होगा, मार्केट बहुत अच्छा रैली करेगा। ये चांसेस है, मैं कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं बोला कि मार्केट ऐसा ही करने वाला है, नहीं तो ये रिकमेंडेशन के हिसाब से काउंट होगा, किसी भी तरीके से रिकमेंडेशन यहाँ नहीं दे रहा, this is just an analysis, right. अब देखते हैं कि सर कहाँ पे मार्केट ओपन होने से हम क्या प्लानिंग कर सकते हैं। देखो फ्लैट ओपन हुआ तो बहुत अच्छा था हमारे लिए, क्योंकि हमें इंस्ट्रक्शन पहले से ही था कि मेजर जब तक मार्केट कोई लेवल ब्रेक ना करे हमें कोई ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी नहीं लेना है। तो उस हिसाब से बस एक चीज़ था कि यहाँ पे एक सपोर्ट के आसपास बाइंग देख सकते थे, तो इंट्राडे लेवल के आसपास ही फिफ्टी सिक्सटी पॉइंट का मोमेंटम आपको इजीली मिल चुका होता। उसके बाद मेजर कोई मोमेंटम हमें मार्केट में नहीं देखने को मिला, राइट। अब कल का जो प्लानिंग है इसके लिए देखेंगे कि मार्केट ने हाई कहाँ बनाया। मार्केट ने हाई बनाया था twenty two thousand one twenty level. Upside में एक रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा है that is around twenty two two hundred, twenty two two hundred level. अच्छा सपोर्ट का बात करें, सपोर्ट यहाँ पे है ट्वेंटी टू नाइन ट्वेंटी से ट्वेंटी टू नाइन हंड्रेड के आसपास, ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड के आसपास, राइट। तो अब देखना है कि कहाँ मार्केट ओपन होता है। फॉर एग्जाम्पल मार्केट ओपन होता है वन फिफ्टी पॉइंट या वन हंड्रेड पॉइंट गैप अप, मतलब इस रेजिस्टेंस के अंदर अगर मार्केट यहाँ कहीं ओपन होता है there is a higher possibility कि मार्केट इस रेंज के अंदर, अ, सस्टेन कर जाए। तो हमें यहाँ पे बस वेट एंड वॉच करना है। हमें किस चीज़ का वेट करना है कि मार्केट प्रॉपरली 22,200 के ऊपर सस्टेन कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर मार्केट 22,200 के ऊपर सस्टेन करता है तो डेफिनेटली यहाँ पे बहुत अच्छा बुलिश अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकता है। और वैसे ही मार्केट अगर नीचे की तरफ आता है 22,040 के नीचे, प्रॉपरली 22,040 के नीचे कोई बेरिश पैटर्न बनाता है, इस ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक करता है, तो हम इस लेवल तक का एक बेरिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। ओके क्लियर। चलो अब देखते हैं कि सर अगर मार्केट ऑलमोस्ट इस लेवल के अंदर ओपन हो गया, आज का जो हाई था आज का जो लो था, देखो अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन होता है तो मेजर कोई मोमेंटम में इनिशियल फेज मतलब first half of the market कोई मोमेंटम एक्सपेक्ट नहीं कर रहा, तो एज एन ऑप्शन सेलर हम यहाँ पे शॉर्ट स्ट्रैडल नहीं तो शॉर्ट स्ट्रैंगल बना के बैठ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है कि sir as an option buyer हमें क्या करना है। एज एन ऑप्शन बायर हमें टोटली वेट करना है कि मार्केट इस लेवल को अगर ब्रेक करे तब कोई बुलिश अपॉर्चुनिटी, या मार्केट प्रॉपरली 21,920 या 21,900 के नीचे सस्टेन करे तब हमें कोई बेरिश अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिल सकता है। फाइन, ये तो था हमारा साइडवेज से थोड़ा सा स्लाइट फ्लैट ओपनिंग के आसपास, स्लाइट गैप डाउन ओपनिंग भी सेम सिनेरियो। अब आता है कि सर बहुत ज़्यादा गैप डाउन ओपन हो गया। देखो अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, एकदम फॉर एग्जांपल यहाँ ओपन हो रहा है, आपको बस एक चीज़ देखना है, क्या ये 21,900 के नीचे आ रहा है? अगर नीचे आके कोई फर्दर बेरिश पैटर्न बनाता है तो डेफिनेटली हम यहाँ पे कोई बेरिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। बट अगर मार्केट ने कहीं ना कहीं इसी लेवल के आसपास कोई बुलिश पैटर्न बना के थोड़ा सा बुलिश मोमेंटम दिया तो इंट्राडे में हमें अच्छा खासा मोमेंटम डाउन साइड से मिल सकता है। जो हमारा इंट्राडे का टारगेट रहता है वो हमारा एक दिन में कंप्लीट हो सकता है, ठीक है। चलो यहाँ तक हमने एनालिसिस कर लिया quickly. Nifty plus bank Nifty को हमने पूरा पैरामीटर चेक किया कि कौन सा पैटर्न यहाँ पे बन रहा है। इवन हमने ये चेक किया कि कहाँ पे मार्केट ओपन होने से हमारा क्या प्लानिंग हो सकता है, राइट। अच्छा, मैं एक और बार यहाँ पे ऑप्शन चेन चेक कर लेता हूँ कि ऑप्शन चेन का कुछ डेटा गड़बड़ तो नहीं है। चलो ऑप्शन चेन में देखेंगे, ट्वेंटी टू वन हंड्रेड में सेलर्स हैं एग्रेसिवली, ट्वेंटी टू टू हंड्रेड पर भी सेलर एग्रेसिव है, मतलब it will be important twenty two two hundred break होने से ही मार्केट में कोई मेजर मोमेंटम मिल सकता है। इस ये लेवल कल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एक रेजिस्टेंस का काम ये कर सकता है। अगर मार्केट अपसाइड जाता है तो twenty two two hundred might be treated as a resistance level. Support का बात करें तो फिलहाल ट्वेंटी टू थाउजेंड एक सपोर्ट है। नेक्स्ट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इतना भी स्ट्रॉन्ग नहीं है, स्लाइट सपोर्ट हमें दिख रहा है ट्वेंटी टू नाइन हंड्रेड के आसपास। तो मतलब ये दो लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड और ट्वेंटी टू टू हंड्रेड, ठीक है। अच्छा, एक छोटा सा करेक्शन, मैं गलती से बीच बीच में फास्ट में बोलते बोलते ट्वेंटी टू नाइन हंड्रेड बोल दे रहा हूँ, तो प्लीज़ करेक्ट दैट, ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड का ही बात यहाँ पे किया जा रहा है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया तो अभी कभी लाइक करो, राइट। अब देखते हैं कुछ स्टॉक्स। तो सबसे पहला स्टॉक यहाँ पे हम जो स्टडी कर रहे हैं this is S B I card. एकदम सिंपल पैटर्न यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है, मार्केट एकदम पूरी तरह कोशिश कर रहा है अपसाइड मेंटेन करने का, ठीक है। जितने बार मार्केट यहाँ पे आ रहा है उतने बार मार्केट में सेलिंग आ रहा है। कहीं ना कहीं यहाँ पे हमें ट्रायंगल पैटर्न देखने को मिल रहा है। तो कल के दिन हमें ये ऑब्जर्व करना है, तो यहाँ पे हमें हाई देखने को मिल रहा है, ये जो हाई है, ये जो लेवल है, अगर मार्केट प्रॉपरली इसके ऊपर कोई बुलिश पैटर्न बनाता है तो हम यहाँ पे कोई बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। कोई भी ट्रेड अपॉर्चुनिटी आप ले रहे हो या इंडेक्स में या स्टॉक में, please maintain one is to one risk to reward, minimum one is to one का आपको रिस्क टू रिवॉर्ड होना चाहिए। अब आते हैं कि सर यहाँ पे अगर कोई सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखना है, देखो सेलिंग के लिए एग्जैक्टली यहाँ से मिलना थोड़ा मुश्किल होगा, हमें वेट करना पड़ेगा जो मार्केट है ये लो बनाया था। अगर मार्केट इस लो के नीचे सस्टेन करता है तब हम कोई सेलिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं अपने नेक्स्ट स्टॉक पे। तो अगला स्टॉक आज हमें देखने को मिल रहा है that is L I C housing finance. यहाँ पे देखोगे मार्केट कंटिन्यू लोअर लो बनाता हुआ भी आ रहा है, यहाँ पे कहीं ना कहीं मार्केट ने अपने आप को सस्टेन करने का कोशिश किया। तो यहाँ पे एक ट्रायंगल पैटर्न है, इसको हम बोलते हैं डिसेंडिंग ट्रायंगल। यहाँ पे हम बुलिश अपॉर्चुनिटी या बाइंग अपॉर्चुनिटी एकदम इस कैंडल के ऊपर जाएंगे। अच्छा, वन मोर थिंग, जो भी कैंडल स्टिक यहाँ पे देखने को मिल रहा है all are in thirty minute time frame. तो thirty minute time frame just because थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग रहता है एनालिसिस करने के लिए, इसलिए थर्टी मिनट टाइम फ्रेम रखा गया। तो कल के लिए आपको बस यही ध्यान देना है कि मार्केट अगर इस लेवल के ऊपर सस्टेन करता है तब कोई बुलिश अपॉर्चुनिटी, और ये अगर प्रॉपरली फाइव सेवेंटी फोर के नीचे सस्टेन करता है तो हम बेरिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अब सस्टेन करने का मतलब ये है कि मार्केट कोई बियरिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाए इस लेवल के नीचे, तब भी हम वहाँ पे कोई बेरिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, राइट। तो एक स्टॉक हो गया, सेकंड नंबर स्टॉक हो गया। अब आते हैं अपने लास्ट स्टॉक में। लास्ट स्टॉक है हमारा Infosys in thirty minute time frame.
यहाँ पे देखो कुछ इंटरेस्टिंग देखने को मिल रहा है। मार्केट ने इतना अच्छा अपसाइड मोमेंटम दिया, फिर स्लो एंड स्टडी फॉल करते करते मार्केट यहाँ आ गया। तो kind of this is a dome pattern, dome pattern बोल सकते हो, राउंडिंग टॉप पैटर्न बोल सकते हो। यहाँ पे नॉर्मली दोनों टाइप का मोमेंटम देखने को मिलता है। तो आपको बस एक चीज़ ध्यान रखना है कि मार्केट इस लेवल के आसपास कोई बुलिश अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि नहीं दे रहा। अगर देता है तो मिनिमम वन इस टू वन के रिस्क टू रिवॉर्ड के लिए आप ट्रेड अपॉर्चुनिटी देख सकते हो। और अगर मार्केट प्रॉपरली 1600 के नीचे सस्टेन करता है, वहाँ पे कोई बेरिश अपॉर्चुनिटी देता है, तो बेरिश अपॉर्चुनिटी के हिसाब से हम ट्रेड एनालिसिस भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तीन स्टॉक आज के लिए थे। अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया, अभी कभी लाइक करो, जिससे थोड़ा सा मोटिवेशन मिले। प्लस मुझे कमेंट बताना कि जो क्वेश्चंस मैंने पूछा था उसका आंसर आपका करेक्ट था कि नहीं था। ठीक है, चलो मिलते हैं फिर अगले दिन में। Thank you very much.